दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, लॉकडाउन में ई पास के लिए गाइडलाइन जारी, इस साइट पर करना होगा अप्लाई। जी हां, कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए बिहार सरकार ने सूबे में 15 मई तक लॉकडाउन लगा दिया है। ऐसे में जरूरी कार्यों के लिए निजी वाहनों के परिचालन का आदेश दे दिया गया है, लेकिन इसके लिए ई पास बनवाने को कहा गया है। इसको लेकर डीएम ने एक आदेश जारी किया है जिसके तहत निजी वाहनों का ई पास तीन कैटेगरी का होगा। ई पास के लिए service online dot Bihar dot government dot in पर आवेदन कर सकते हैं। डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने बताया कि लॉकडाउन के दौरान मान्य पटना जिले में व्यापार के लिए अनुमंडल पदाधिकारी ई पास देंगे। यदि जिले के बाहर आवागमन की मांग करेंगे तो पटना के सिटी मजिस्ट्रेट द्वारा पास जारी किया जाएगा। व्यक्तिगत कार्य से पटना जिला के भीतर अथवा दूसरे जिले के लिए सिटी मजिस्ट्रेट स्तर से ई पास निर्गत किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिजली बिल के लिए इस नंबर पर देना होगा मिस कॉल, ऑनलाइन पेमेंट करने वालों को मिलेगा डिस्काउंट। बिहार में कोरोना संक्रमण तेजी से अपना पांव पसारता जा रहा है। इसका सीधा असर कई विभागों के कार्यों पर देखने को मिल रहा है। बढ़ते मामलों की रफ्तार को देखते हुए कई विभाग की कार्य व्यवस्थाएं बदल गई है। ऐसे में बिजली विभाग ने भी कोरोना को लेकर नई व्यवस्था लागू कर दी है, जिसके मुताबिक अब स्पॉट बिलिंग नहीं होगी, बल्कि रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर मिस कॉल के जरिए उपभोक्ता सभी जरूरी जानकारी ले पाएंगे। आपको बता दें कि कोरोना संक्रमण को देखते हुए बिजली विभाग ने मई महीने में स्पॉट बिलिंग बंद कर दी है। अब उपभोक्ताओं को अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से seven triple six double zero double eight double three number पर मिस कॉल कर जानकारी लेनी होगी। इसके साथ ही विभाग विशेष परिस्थितियों में ही काउंटर पर लोगों को आने की इजाजत देगा। अगली बड़ी खबर, सीएम नीतीश का अधिकारियों को निर्देश, लॉकडाउन में हर मजदूर को मिले काम और गरीबों को मिले भोजन। जी हाँ, बिहार में कोरोना का कहर जारी है। कोरोना की चेन को तोड़ने के लिए सरकार ने 15 मई तक पूरे राज्य में लॉकडाउन लगाया है। इस दौरान लोगों से घर में रहने और लॉकडाउन का पालन करने की अपील की जा रही है। इस महामारी के बीच एक अन्य मार्ग स्थित संकल्प में एक समीक्षा बैठक आयोजित की गई। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में रोजगार सृजन एवं लॉकडाउन के दौरान चलाए जा रहे सामुदायिक किचन के संबंध में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से समीक्षा बैठक की गई। इस बैठक में डिप्टी सीएम रेणु देवी, तारकिशोर प्रसाद समेत कई अधिकारी शामिल हुए। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई इस समीक्षा बैठक में मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को कई निर्देश दिए। लॉकडाउन में हर मजदूर को काम मिले और सामुदायिक किचन के माध्यम से गरीब को भोजन उपलब्ध कराया जाए, इसे सुनिश्चित करने की बात मुख्यमंत्री ने कही है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में शादी के लिए गाड़ी पास को लेकर पोर्टल पर आ गया है ऑप्शन, जानिए कैसे करना है आवेदन। जी हाँ, राज्य में शादी विवाह की तिथि पहले से ही तय थी और अचानक ही लॉकडाउन हो गया। इस दौरान आकस्मिक सेवा को छोड़कर तमाम निजी वाहनों के परिचालन पर रोक लगा दी गई थी। अगर किसी को जरूरी काम से पटना जिले के अंदर या दूसरे जिले में जाना है तो इसके लिए ई पास की व्यवस्था की गई है, लेकिन शादी विवाह को लेकर कोई ऑप्शन नहीं था, जिसके कारण शादी विवाह के गाड़ी पास जारी करने के लिए लोग आवेदन देने में असमर्थ थे। ऑप्शन नहीं होने के कारण लोगों को काफ़ी परेशानी बढ़ गई थी, लेकिन बुधवार की शाम शादी विवाह को लेकर भी इधर उधर जाने का ऑप्शन आ गया है, जिस पर आप क्लिक करके शादी विवाह को लेकर इधर उधर जाने के लिए आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि ई पास को service online dot B I H dot G O V dot in के लिंक पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। और सबसे जरूरी बात, ई पास केवल दूल्हा दुल्हन व उनके घर वालों को ही निर्गत किया जाएगा। बड़ी खबर, अब कोरोना की वैक्सीन लगवाने के 14 दिन बाद कर सकते हैं रक्तदान, नई गाइडलाइन जारी। जी हाँ, अब कोरोना से बचाव की वैक्सीन लगवाने के 14 दिन बाद भी लोग रक्तदान कर सकते हैं। अभी तक वैक्सीन लगा चुके लोग 28 दिन बाद रक्तदान कर सकते थे, लेकिन वैक्सीन लेने वाले लोग पर शोध व ब्लड बैंकों में भविष्य में खून की कमी से निपटने के लिए स्वास्थ्य मंत्रालय ने रक्तदान के नियम कानून में बदलाव किया है। नई गाइडलाइन की सूचना सिविल सर्जन कार्यालय व स्वास्थ्य विभाग की ओर से सूबे के सभी सरकारी व प्राइवेट अस्पताल में भेज दी गई है। अब पहली डोज लगवाने के 14 दिन बाद व्यक्ति रक्तदान कर सकता है। डॉक्टर ने बताया कि इससे सबसे अधिक थैलेसीमिया से पीड़ित मरीजों को राहत मिलेगी, क्योंकि एक बच्चे को एक महीने में कम से कम दो यूनिट ब्लड की जरूरत पड़ती है। बिहार में कोरोना संकट और वैक्सीनेशन का क्या है हाल, पटना हाईकोर्ट ने नीतीश सरकार से मांगी डिटेल रिपोर्ट। पटना हाईकोर्ट ने बिहार के मुख्य सचिव से शुक्रवार को सुबह 10 बजे तक यह बताने को कहा है कि सूबे में कितने लोगों को कोरोना वैक्सीन का पहला डोज और कितने लोगों को दूसरा डोज अब तक लग चुका है, अभी कितने लोगों को कोरोना वैक्सीन दी जानी है, सरकार के पास कितनी वैक्सीन अभी उपलब्ध है और राज्य के सभी लोगों को कोरोना की वैक्सीन देने के लिए कितने डोज की जरूरत है। मुख्य न्यायाधीश संजय करोल और न्यायाधीश एस कुमार के खंडपीठ ने शिवानी कौशिक व अन्य द्वारा दायर लोकहित याचिका पर सुनवाई करते हुए यह निर्देश दिया है। कोर्ट ने बिहार सरकार के क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप और उसके कार्यों के बारे में विस्तृत जानकारी भी उपलब्ध कराने का निर्देश मुख्य सचिव को दिया है। बड़ी खबर, मई माह में मुफ्त में मिलेगा 10 केजी अनाज। बिहार में आठ लाख इकहत्तर हजार लोगों को मिलेगा लाभ। 5 केजी राज्य और 5 केजी केंद्र सरकार देगी अनाज। जी हां, बिहार वासियों के लिए एक राहत की खबर है। खाद्य सुरक्षा योजना के तहत राज्य के आठ लाख इकहत्तर हजार लाभुकों को मई माह में 10 किलो अनाज मुफ्त में मिलेगा। इसमें 5 किलो केंद्र और 5 किलो राज्य सरकार देगी। राज्य सरकार द्वारा मुफ्त अनाज देने के संबंध में खाद्य व उपभोक्ता संरक्षण विभाग के सचिव विनय कुमार ने बुधवार को सभी प्रमंडलीय आयुक्त और डीएम को पत्र भेजा है। स्थानीय स्तर पर लोगों को इसकी जानकारी के लिए प्रचार प्रसार के लिए कहा है। अगली बड़ी खबर, कोरोना के ढेर पर बैठा है पटना। एक दिन में मिले तीन हजार छह सौ पैंसठ मरीज, पूरे बिहार में पंद्रह हजार एक सौ छब्बीस न्यू केस। जी हाँ, बिहार में कोरोना से हाहाकार मचा है। राजधानी पटना की स्थिति सबसे भयावह है। गुरुवार को बिहार सरकार की ओर से जारी ताजा आंकड़े के मुताबिक राज्य में पिछले 24 घंटे में कुल पंद्रह हजार एक सौ छब्बीस नए कोरोना मरीज की पहचान की गई है। राजधानी पटना में सबसे ज्यादा तीन हजार छह सौ पैंसठ नए मामले सामने आए हैं। बिहार में कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर बड़ी तेजी से फैल रही है। सूबे में कोरोना का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। आपको बता दें कि पटना के अलावा भागलपुर में 523, गया में सात सौ बावन, मुजफ्फरपुर में 736, नालंदा में 535 और पश्चिमी चंपारण में 533 नए संक्रमित मिले हैं। ये ऐसे जिले हैं जहां पर 500 से ज्यादा नए मरीजों की पहचान की गई है। अगली बड़ी खबर, पटना में कोरोना के इलाज में निजी अस्पताल या एम्बुलेंस कर रहे कोई गड़बड़ी तो इस नंबर पर करे शिकायत, डीएम खुद करेंगे मॉनिटरिंग। जी हाँ, राजधानी पटना में कोरोना के इलाज में अगर कोई निजी अस्पताल मनमानी कर रहा है या फिर कोई एम्बुलेंस वाला ज्यादा पैसे ले रहा है या फिर ऑक्सीजन को लेकर कोई खबर देनी हो, एक नंबर नोट कर ले। पटना जिला प्रशासन ने कोरोना के इलाज से जुड़ी शिकायतों की सुनवाई के लिए खास व्हाट्सएप नंबर जारी किया है। पटना के डीएम खुद इस नंबर पर आने वाली शिकायतों की मॉनिटरिंग करेंगे। पटना जिला प्रशासन ने कोरोना के दौरान इलाज में लोगों की मदद के लिए व्हाट्सएप नंबर जारी किया है। पटना जिला प्रशासन का WhatsApp number eight two eight seven five nine zero five six three है। इस नंबर पर आप सूचना दे सकते हैं या फिर अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। अगली बड़ी खबर, राज्य में होटल में ठहर सकते हैं लोग, पर कमरे में ही खाना होगा, संशोधन के साथ नई गाइडलाइन जारी। जी हाँ, लॉकडाउन में दिए गए छूट में कुछ अन्य विभागों और गतिविधियों को शामिल किया गया है। होटल भी खुले रहेंगे। होटल में लोग रुक सकते हैं, पर उन्हें अपने कमरे में ही खाना होगा। लॉकडाउन से जुड़े दिशा निर्देश में आंशिक संशोधन करते हुए गृह विभाग ने बुधवार को इसका आदेश जारी कर दिया है। अगली बड़ी खबर, कोरोना कहर के बीच रेलवे का बड़ा फैसला, 9 मई से राजधानी शताब्दी जैसी ट्रेनें अगले आदेश तक बंद। जी हाँ, कोरोना की दूसरी लहर के कहर और कई राज्यों में पाबंदियों के बीच रेलवे ने बड़ा फैसला किया है। 9 मई से राजधानी शताब्दी और दुरंतो एक्सप्रेस जैसे ट्रेनों को अस्थायी रूप से बंद किया जा रहा है। माना जा रहा है कि रेलवे ने यह फैसला ट्रेनों में यात्रियों की घटती संख्या को देखते हुए लिया है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में लॉकडाउन को लेकर पुलिस कर्मियों और पदाधिकारियों की छुट्टी हुई रद्द। कोरोना की दूसरी लहर से बिहार में संक्रमण तेजी से फैल रहा है। कोरोना के इस चेन को तोड़ने के लिए सरकार ने पूरे बिहार में 5 मई से 15 मई तक लॉकडाउन लगाया है। लॉकडाउन का आज तीसरा दिन है। कोविड 19 के संक्रमण को देखते हुए बिहार सरकार ने सभी पुलिस कर्मियों और पदाधिकारियों की छुट्टी रद्द कर दी है। सभी प्रकार का अवकाश अगले आदेश तक रद्द किया गया है। विशेष परिस्थितियों में छुट्टी स्वीकृत की जा सकती है। लॉकडाउन के सफल क्रियान्वयन में राज्य पुलिस की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इसे लेकर सरकार ने यह निर्देश जारी किया है। मौसम विभाग का अलर्ट, बिहार में तेज बारिश और वज्रपात की संभावना, येलो अलर्ट जारी। जी हाँ, बिहार में मौसम मिजाज बदला हुआ है। पश्चिम चंपारण के कुछ भागों में तेज हवा के साथ बारिश हुई है, जिसे देखते हुए मौसम विज्ञान केंद्र राज्य के सभी जिलों में येलो अलर्ट जारी कर 7 मई तक सचेत रहने को कहा है। साथ ही मौसम विज्ञान केंद्र पटना के फेसबुक पेज और ट्विटर हैंडल के माध्यम से भी मौसम खराब होने की स्थिति में विभिन्न जिलों के लिए अलर्ट जारी किया गया है। आपको बता दें कि काल वैशाखी की सक्रियता से बिहार में मौसम का मिजाज इन दिनों बदलता हुआ नजर आ रहा है। तेज आंधी पानी के साथ आकाशीय बिजली गिरने की घटनाएं बढ़ी है। सुबह में कई जगह पर ओले गिरने की भी सूचना मिली है। अगली बड़ी खबर, बिहार में निजी एंबुलेंस का किराया तय, अधिक राशि ली तो जाएंगे जेल, जाने किस वाहन का कितना है किराया। जी हां, स्वास्थ्य विभाग ने निजी एंबुलेंस चालकों की मनमानी पर रोक लगाने के लिए निजी एंबुलेंस का किराया तय कर दिया है। स्वास्थ्य विभाग के निदेशक प्रमुख डॉक्टर नवीन चंद्र प्रसाद ने बुधवार को किराया निर्धारण संबंधी आदेश जारी कर दिया है। आदेश के अनुसार स्वास्थ्य विभाग और परिवहन विभाग की समिति ने विस्तृत समीक्षा के बाद निजी एंबुलेंस का किराया निर्धारित किया है। इसका उल्लंघन करने वाले पर बिहार आपदा नियंत्रण कोविड 19 कानून के तहत कार्रवाई की जाएगी। आपको बता दें कि कोई भी एंबुलेंस जो छोटी कार या सामान्य कैटेगरी में आता है, 50 किलोमीटर तक उसमें पंद्रह सौ रुपये लगेंगे और 50 किलोमीटर से अधिक पर अठारह रुपये प्रति किलोमीटर दर के देना होगा। वहीं छोटी कार एसी उनमें 50 किलोमीटर तक सत्रह सौ रुपये और 50 किलोमीटर से अधिक पर अठारह रुपये प्रति किलोमीटर देने होंगे। वहीं बोलेरो पर 50 किलोमीटर तक अठारह सौ रुपये और उससे ऊपर अठारह रुपये प्रति किलोमीटर देने होंगे। बोलेरो सुमो जिसमें एसी लगा हो उसमें 50 किलोमीटर तक इक्कीस सौ रुपये और उससे ऊपर अठारह रुपये प्रति किलोमीटर देने होंगे। मैक्सी में पच्चीस सौ रुपये पचास किलोमीटर तक, उससे ऊपर पच्चीस रुपये प्रति किलोमीटर देने होंगे। और जाइलो स्कॉर्पियो जैसे बड़े गाड़ियों में जिसमें एसी लगा हो 50 किलोमीटर तक पच्चीस सौ रुपये और उससे अधिक जाने पर पच्चीस रुपये प्रति किलोमीटर देने होंगे।
और अंत की बड़ी खबर, कोरोना संकट पर पीएम मोदी की समीक्षा बैठक, टीकाकरण की रफ्तार बढ़ाने के दिए निर्देश। जी हाँ, देश में जारी कोरोना की दूसरी लहर के बीच कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक समीक्षा बैठक की। इसकी जानकारी प्रधानमंत्री कार्यालय के द्वारा दी गई है। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोविड 19 पर जन स्वास्थ्य प्रतिक्रिया की समीक्षा की। इसके अलावा राज्यवार और जिलावार स्थिति की जायजा लिया। पीएमओ द्वारा जारी एक बयान के मुताबिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निर्देश दिया है कि स्वास्थ्य ढांचे को दुरुस्त करने में राज्यों को सहयोग, मार्गदर्शन दिया जाना चाहिए। पीएम मोदी ने टीकाकरण की प्रगति, अगले कुछ महीने में टीकों का उत्पादन बढ़ाने के रोडमैप की भी समीक्षा की है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि क्या बिहार में लॉकडाउन लगाने का फैसला सही है या गलत? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।